रवी अपने माता पिता के साथ एक प्यारा सा घर में रहा करता था। रवी बहुत जादा शरार्ती था क्योंकि वह हमेशा बच्पन से ही बहुत जादा शरार्ती किया करता था। रवी अपने माता-पिता का एक भी कहना नहीं मानता था वह हमेशा से ही अपने माता-पिता के खिलाफ रहता था। तथा जब भी उसके माता-पिता उसे पढ़ाई भीजने के लिए जा जाने के लिए कहते थे। आपको बता दे कि रवी बच्पन से ही बहुत ज्यादा शरार और शरारत करते करते ही वह बढ़ा हो गया था। जब वह बढ़ा हो गया तो उसके पास भी वह नहीं सुधर रहा था। इसलिए उसके माता पिता ने एक तरकीब सोची उसे सुधरने के लिए। अला की नहीं लड़के की जिम्मिवारी क्या उठाएगा। लड़की धूंद घंटे उसके माता पिता को एक लड़की मिल गई है और उस शादी के लिए राजी हो गया। लड़की का नाम खुश्बू था खुश्बू अपने ससुराल आते हैं अपने पती को समझाने बुझ भी नहीं लगने लगा था। रवी भी अब अपने मानसिक संतुलन को नियंतरत करके वह अपने परिवार के साथ बिल्कुल भी एक साथ रहने लगे थे। धीरे धीरे दोनों में सबसे ज़्यादा गहरा प्यार हो गया था। फिर उसके बाद वह अपने परिवार के साथ ख तो रास्ते में उसे किसी कारण बस दुर्घटनाग्रस्थ हो गया था। आपको बता दे कि रवी दुर्घटनाग्रस्थ होने के बाद वह बिल्कुल भी चल फिर नहीं सकता था। फिर उसके बाद उसकी पतनी खुश्बू उससे कही ज्यादा प्यार दुलार से उसके सभी क काम किया करते थे धीरे धीरे जितना धनराशी रवी कमाया था वह सभी रवी के इलाज में खर्च होने लगा था अब रवी के इलाज करते करते उसके पास खाने पीने के लिए पैसे भी कमाने लगे थे क्योंकि रवी शादी से पहले कुछ नहीं कमाता था ऐसे में उनके पास जादा धनराशी की प्राप्ती नहीं हुई थी क्योंकि शादी के बाद ही उसने कमाना शुरू किया था। करीब एक महीना भी जाने के बाद रवी के कमाया गए सभी पैसे लगभग खत्म हो गए थे। लेकिन उसके पास अब पहले से भी पैसे नहीं थी क्योंकि उसका चल रही थी और वह ठीक होने में और भी समय लेने वाला था। अब पैसे भी खत्म हो चुके थे तभी अचानक खुश्बू को एक तरकीद सोची उन्होंने सोची कि चलो मेरे पास जो सोने चान्दी के गहने हैं। उसे बादार में जाकर बेच कर जितने भी पैसे होंगे वही रुपे रवी का इलाज करवाउंगी। खुश्बू ने एक ऐसा ही किया बाप ने सारे गहने बाजार में सोनार के दुकान में ले जाकर बेच दिया। और फिर जितने पैसे मिले उन सभी पैसों से वह रवी का इलाज में खर्च किया गया था घर में खाने पीने के सा प्रिया अदा किया। आपको बता दे कि उसके कुछी दिन बाद रवी बिल्कुल ठीक हो गया था वह फिर से काम पर जाने लगा था। वह धीरे धीरे कमा कर पैसे खटा करके अपनी पतनी के बेचे गए सारे गहने फिर से खरीद लिये हैं और उससे जादा ही खरीद लिये थ आपको बता दी कि उसकी जिन्दगी आप शादी शुदा जिन्दगी दी है याग बहतरीन चल रही थी। अब उसकी जिन्दगी में एक नन्हा मुन्ना बेटा आ गया था जिसका नाम से रवी और उसकी पतनी बहुत ज्यादा खुश रहती थी। जल्दी रवी काम करके घर आता था वह अपने बेटा को खेलाने में सारे गम और थकावर भूल जाते थे।